हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे NZ versus AFG Dream11 prediction, यानी न्यूजीलैंड और अफगानिस्तान के बीच में जो मैच होने वाला है उसके बारे में बात कर लेंगे। न्यूजीलैंड का ये पहला मैच है इस वर्ल्ड कप का, लेकिन अफगानिस्तान एक मैच ऑलरेडी जीत के आ चुकी है। दोस्तों एक चीज बताना चाहूंगा, सारे फाइनल अपडेट भाई अर्ली मॉर्निंग मैच है तो भी आपको टेलीग्राम पर मिलेंगे, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, टॉप कमेंट में है। यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको आएगी, कौन सी टीम बल्लेबाजी कर रही है पहले, क्या टॉस सिचुएशन है, कौन सी टीम का क्या क्रम है और कौन हमारे आज के गेम चेंजर हो सकते हैं। साथ ही में मैं अपनी फाइनल टीम भी शेयर करता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश यह है कि मैं आपको बताऊं, आप टीम्स हमेशा अपनी करने की कोशिश करें, इन्फॉर्मेशन सारी मैं दूंगा ताकि आप बेस्ट से बेस्ट बढ़िया कर पाएं। अगर आप दोस्तों नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे तो जल्दी से वीडियो को नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि मैं जितनी वीडियोस डालूं आप देख सकें। मैच होने वाला है गयाना स्टेडियम में। गयाना स्टेडियम जहां पे आपको मैच होता दिखने वाला है, ये बहुत ज्यादा स्पिन सरफेस पे हेल्प रही है भाई। यहाँ पे रन्स बनाने मुश्किल हुए हैं, स्पिन फ्रेंडली कंडीशंस रहे हैं, ये चीज आप देख सकते हो पिछले कुछ मैचेस में भी। यहाँ आपको देखने को मिल रहे हैं दोस्तों तीन मैचेस जो ऑलरेडी हुए हैं। पीएनजी और वेस्ट इंडीज के मैच में भी वन थर्टीज में स्कोर बना। यहाँ जरूर अफगानिस्तान ने 183 लगाया, युगांडा की फील्डिंग काफी खराब थी। हैविंग सेड that, अगले मैच में ही युगांडा जीती पीएनजी के सामने और उसमें भी एक लो स्कोर उन्होंने चेस किया 78 का। तो स्कोरिंग कम हुई है। अब आप कह सकते हो कि पीएनजी युगांडा जैसी टीम्स कम स्कोरिंग करती है, अफगानिस्तान ने तो स्कोर कर दिया। ऑफकोर्स 140 150 आपको देखने को मिल सकता है, बट यकीन मानिए पिच थोड़ी स्लोइश नेचर की है, स्पिनर्स गेम में आ रहे हैं। टोटल 45 में 25 फास्ट, 17 स्पिन, 3 रन आउट। ओवरऑल देखोगे नंबर्स बॉलर्स को ज्यादा हेल्प कर रहे हैं। अब गुरबाज का यहाँ पे एक्सपीरियंस अच्छा है, सीपीएल में भी खेले हैं गयाना की टीम के लिए और 76 रन यहाँ पे भी लास्ट मैच में मारे। वैसे ये जो डेटा है जिसमें फजल हक फरूकी की 5 विकेट है, ये युगांडा के सामने मैच था जो एक वीकर टीम है। और अगर आप नोट भी करेंगे तो ये जो स्टैट्स हैं प्रोविडा स्टेडियम गयाना के ही हैं, जो मैं आगे इकलौता जो मैच हुआ है इस साल दर्शाने ही वाला हूँ स्टैट्स आपको, तो वहीं से अंदाजा लगा लेना। एवरी स्टैट is वही स्टैट जो इस साल इन्होंने किया है, इस फैक्ट मुझे कहना चाहिए इस वर्ल्ड कप में जो इन्होंने किया है। अगर आप देखेंगे सिर्फ एक हेड टू हेड हुआ है, ये शायद देख के आप हैरान नहीं हो, वनडे में मैचेस हुए हैं दोस्तों, लेकिन टी ट्वेंटी में एक ही हेड टू हेड हुआ है, जिसे आपको याद होगा जिस वक्त इंडिया को चाहिए था क्वालिफाई करने के लिए कि अफगानिस्तान न्यूजीलैंड को हरा दे। शायद आपको मैच भी याद आ जाए, उस वर्ल्ड कप में इंडिया बाहर हो गया था, पाकिस्तान से भी हार गया था। यहां पर हमें जरूरत थी उस टाइम अफगानिस्तान न्यूजीलैंड को हराए ताकि हम क्वालिफाई कर पाए, लेकिन अफगानिस्तान वो काम नहीं कर पाया था। 73 रन किए थे नाजिबुल्लाह जदरान ने, 15 रन गुलबदीन नायब, राशिद 3 रन 1 विकेट, मुजीब 1 wicket, Kane Williamson 40 not out, Devon Conway 36 not out, Boult 3 wicket, Southee 2 wicket. उस मैच की कहानी है। अब यही जो परफॉर्मेंस है मैं आपको यहां दर्शा रहा हूं ओवरऑल, ठीक है, जैसे आपको ये भी पता लग गया इस सोडी को भी विकेट मिला था, नीशम को भी विकेट मिला था, बाकी आपको स्टैट्स देखने को मिल ही रहे हैं, ठीक है। यही जो डेटा है पिछले मैच का ही है, क्योंकि एक ही हेड टू हेड हुआ है। अब भाई न्यूजीलैंड का कौन सा प्लेयर कौन कितनी फॉर्म में आ रहा है, क्योंकि न्यूजीलैंड को खेले हुए काफी टाइम हो गया, ना ये वार्म अप खेले ना इन्होंने कोई बायलैटरल सीरीज खेली टी ट्वेंटी की रिसेंट में। तो इंटरेस्टिंग चीज़ है। डिवॉन कॉनवे तो दोस्तों काफी पहले खेले थे, आईपीएल में भी नहीं खेले थे, इंजर्ड थे, लेकिन वापसी हो गई है। इन्फॉर्मेशन ये है कि खेल सकते हैं इस मैच में, 80% चांसेस है। अगर कोई और न्यूज़ आएगी मैं आपको पिंड कमेंट में अपडेट कर दूंगा, ठीक है, जो सबसे ऊपर का कमेंट है। लेकिन इनका लास्ट टी ट्वेंटी मैच 60 आया था। फिन एलन की रिसेंट ओके रही है, लेकिन बीच में इनको एक जब दौर चला था एक सौ सैंतीस और चौहत्तर आए थे, काफी टाइम हो गया इनको भी खेले हुए। केन विलियमसन आईपीएल में भी खेले थे, 26 रन मारे थे, फॉर्म ठीक ठाक है, मैं कह सकता हूँ डिस्पाइट फॉर्म बेस्ट बैटर हैं ये न्यूजीलैंड के। डेरियल मिचेल का डिसेंट फॉर्म था, एक सिक्सटी थ्री आया था चेन्नई के लिए, 30 रन बावन ठीक ठाक नॉक्स आए थे। ग्लेन फिलिप्स आईपीएल तो खेले ही नहीं सनराइजर से, टीम में थे, बेंच पे बैठे रहे, बट फॉर्म इनका उससे पहले ब्रिलियंट था, बेस्ट बैटर बन के आए थे न्यूजीलैंड के लिए हाल ही में जो आईपीएल से पहले सीरीज थी उसमें। देन मार्क चैपमैन का फॉर्म डिसेंट था, 87 not out का नॉक आया था। रविंद्र का 61 आया था, आई थिंक ये आरसीबी के सामने if I am right match है, बाकी नॉर्मल रहेगा। सेंटर का भी कुछ एवरेज ही फॉर्म था, एक आधी विकेट आ रही थी। नीशम का भी एवरेज ही फॉर्म था। ब्रेसवेल ने न्यूजीलैंड के लिए एक सीरीज खेली थी, उसमें 23 रन 0 विकेट, 27 एक विकेट, एक विकेट और 4 रन एक विकेट किए थे। स्पिन कंडीशंस है इसलिए हो सकता है खिला भी ले टीम। बाकी सऊदी बोल्ट में बोल्ट का फॉर्म काफी बेहतर था राजस्थान रॉयल्स के लिए। मैट हेनरी का एवरेज फॉर्म रहा है। लॉकी फर्गसन ने अच्छा किया था लास्ट स्टेजेस में बेंगलोर से, आरसीबी से खेले थे। इस सोडी के खेलने के इस मैच में चांसेस कम है, लेकिन भाई यहाँ पे क्योंकि स्पिन सरफेस है, मे बी आप एक एक्स्ट्रा स्पिनर इस सोडी की फॉर्म में भी खिला लो, अच्छे स्पिनर हैं। मैंने भाई सारी टीम्स करी, ठीक है, अभी बांग्लादेश रह गई है, बाकी सब ऑलमोस्ट टीम्स का मैच स्टार्ट हो गया है, बांग्लादेश और न्यूजीलैंड बाकी है। लेकिन न्यूजीलैंड मेरे को सबसे ज़्यादा प्रोबेबल इलेवन करने में मुश्किल देखी गई, क्योंकि क्या ओपनिंग पे फिन एलन आएंगे या रचिन रविंद्रा। डीवॉन कॉनवे की न्यूज़ इतनी है, 80% फिट, 100% नहीं है खेलेंगे, तो ये जो ओपनिंग का सिचुएशन है उस पर फिन एलन आते दिख सकते हैं आपको, रविंद्रा या कॉनवे किसी की भी जगह, अगर team left hand right hand player चाहे। नंबर 3 Williamson, then Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Mitchell Bracewell मेरे हिसाब से खेलेंगे। देखो माइकल ब्रेसवेल अगर खेलें तो बहुत बढ़िया है, नहीं खेलते तो यहाँ पे आपके पास एक प्रॉपर बैटर का ऑप्शन है Mark Chapman, but Bracewell Mark Chapman से बेहतर है in terms of let's say allround skills. बल्लेबाजी के तौर पर चाहिए तो चैपमैन को भी ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट ब्रेसवेल लास्ट ईयर ना इंजर्ड थे इसलिए बाहर थे, उससे पहले चैपमैन को कम इंपॉर्टेंस देते हुए ब्रेसवेल को ज़्यादा दे रही थी न्यूजीलैंड की टीम। अब देखते हैं क्या करती है। नीशम है, मिचेल सैंटनर ऑफकोर्स खेलेंगे spin bowler, Tim Southee, Lockie Ferguson, Trent Boult. यहाँ टीम चाहे तो इस सोडी को भी खिला सकती है। पहला मैच है इनका, देखना रहेगा इंटरेस्टिंगली क्या करते हैं। देखो एवरेज वाइज तो इनके कॉनवे बेस्ट बैटर है, कॉनवे का 41 का एवरेज है, और विलियमसन को आप नहीं कम मान सकते, 31 का एवरेज है। ग्लेन फिलिप्स, डेरियल मिचेल ने भी डिसेंट फॉर्म दिखाया है, थर्टीज में एवरेज है, और बॉलिंग कॉन्ट्रीब्यूशंस आपको पता है जो इनके हैं फास्ट बॉलर्स के वो बेस्ट है। और सामने राशिद जैसी प्लेयर्स है।
गुरबाज जैसे प्लेयर्स है जो तेज को लगाते हैं रन, बट न्यूजीलैंड की जो क्वालिटी है ना वो इतनी तगड़ी है कि Trent Boult, Tim Southee won't be easy, और पेसर्स भी यहाँ पे डिस्पाइट स्पिन ग्राउंड है डोमिनेट कर सकते हैं न्यूजीलैंड के। ट्रेंट बोल्ट तो आपको पता है विकेट टेकर है बड़े। टिम साउदी दो सौ इकसठ मैच तीन सौ बारह विकेट, टू सिक्सटी एट में टू नाइनटी थ्री सोडी, दो सौ चौबीस में दो सौ सत्तावन ट्रेंट बोल्ट, लॉकी डेढ़ सौ में एक सौ चौहत्तर। यकीन मानिए सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस फास्ट बॉलर्स इनके पास है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया से कंपेयर भी कर लो, स्टार्क वगैरह से भी, स्टार्क हेजलवुड, उनसे ज़्यादा टी ट्वेंटी मैचेस आपको इनके दिखेंगे। तो न्यूजीलैंड बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस लाइनअप लेके आई है। बाकी हमने इनकी तो फॉर्म पूरी डिस्कस कर ली थी, फिर भी किसी की आपको देखनी है तो देख लो। I was surprise कि इन्होंने नानगियालिया खरोटे को नहीं खिलाया। अगर यहाँ पे नानगियालिया खरोटे खेलते हैं, काफ़ी कम लोग जानते हैं, एक बार मैं फॉर्म दिखा देता हूँ, अच्छे स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर है, यहाँ आपको दिखेंगे जीरो नॉट आउट एक विकेट, चार नॉट आउट दो विकेट, जीरो और दो विकेट। बढ़िया स्पिनर है, आई थिंक खिलाना चाहिए न्यूजीलैंड के सामने। अब क्या विनिंग कॉम्बिनेशन चेंज करेंगे, करना है तो करीम जनत की जगह ला सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। करीम जनत को वैसे भी लास्ट मैच बॉलिंग नहीं मिली थी। बाकी यहाँ पे इनकी टीम देख लो, वही टीम है जो पिछले स्लाइड पे थी, एक मैच जीता है, स्कोरिंग काफी अच्छी कर दी थी दोनों ओपनर्स गुरबाज और जदरान ने। गुरबाज ने किए थे यहाँ 76, 70 रन किए थे यहाँ पे जदरान ने, बाकी किसी को ज्यादा स्कोरिंग की जरूरत पड़ी नहीं थी। बॉलिंग में कमाल कर दिया था पेसर्स ने भाई, यहाँ चार ओवर डाल के फजल हक फरूकी ने सबको चुप करा दिया। जहां पे आप देख रहे हो कि राशिद खान सबको चुप करा रहे हैं, एक्चुअली करवाया था फजल हक फरूकी ने, नौ रन देके पांच विकेट, युगांडा को पूरा ही तोड़ डाला था, ठीक है। राशिद एक मैच चार ओवर दो विकेट, आखिरी दो बॉल्स पे ऑलमोस्ट इनको विकेट मिला था स्पेल की। और नवीन उल हक एक मैच दो ओवर दो विकेट, बढ़िया। ऑफकोर्स मैचेस तो सबके एक है, बट इन सबको विकेटें अच्छी मिल गई थी। इनसे भी मुझे चार ओवर की उम्मीद है, मुजीब से भी, ये दोनों मिलके मेरे हिसाब से नबी और उमर जाए ओवर कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे बाकी के चार। डेथ बॉलर इनके लिए नवीन उल हक मेन है, ये चीज़ आप देख के चलोगे। नवीन उल हक इनके सबसे प्रीमियर डेथ बॉलर हैं। फुल स्टैट्स इन्फो इनके भी आप एक बार देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा कुछ देखने वाला था नहीं। मैचअप में एक टी ट्वेंटी हुआ है, लेकिन ये प्लेयर जैसे राशिद हो गए, रचिन हो गए, इनका इवन यहाँ जेम्स नीशम हो गए, विलियमसन हो गए, सब टी ट्वेंटी लीग्स में खेले हैं, तो मैचअप ज़्यादा मिल जाएंगे आपको। तो पहले हम देखते हैं रविंद्रान, ये राशिद को पहली बॉल पे चौका मारे हैं लाइफ में, दूसरी बॉल पे आउट हो गए, अच्छा इंटरेस्टिंग मैचअप है। उमर जाय ने इनको वनडे में आउट किया है, ये आपको देखने को मिल गया यहाँ पे। डीवॉन कॉनवे राशिद पे आउट है, नूर पे आउट है और मुजीब पे आउट है। तो स्पिन बॉलर्स के आगे डीवॉन कॉनवे आउट हुए हैं, ये आपने देखा है। केन विलियमसन राशिद पे आउट है, डेरियल मिचेल साहब मुजीब पे एक बार आउट है और वनडे में आउट है राशिद पे। इंटरेस्टिंगली टी ट्वेंटी में बारह में पच्चीस रन मारे हैं मिचेल ने राशिद को, जो काफी कम लोग कर पाए, इसीलिए मिचेल की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है मिडल ऑर्डर में न्यूजीलैंड के। स्पिन बॉलिंग अच्छी खेलते हैं। ग्लेन फिलिप्स नवीन पे एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, नबी पे भी आउट है। ब्रेसवेल का नॉर्मल है, नीशम देखोगे फजल हक फरूकी की पे आउट है। लास्ट हमारे फिन एलन क्योंकि ओपनिंग पे आ सकते हैं, पता रहना चाहिए, राशिद और नबी पे एक एक बार आउट है। अब हम आते हैं अफगानिस्तान के मैचअप्स पे।
ओपनिंग पे गुरबान और जदरान है। गुरबाज सबसे पहले देखेंगे ट्रेंट बोल्ट पे आउट हुए हैं, टिम साउदी की एक गेंद लगी उसी पे आउट, ट्रेंट बोल्ट पे दो बार आउट, नीशम पे एक बार आउट, मैट हेनरी पे वनडे में एक बार आउट। नोटिस करोगे तो स्पिन के आगे दिक्कत नहीं आ रही, पेसर्स पे आउट हो रहे हैं। और यही गुरबाज का लास्ट मैच में भी देखने को मिला था, स्पिन को आगे बढ़ बढ़ के चौके छक्के मार रहे थे। देन यहाँ पे इब्राहिम जदरान, हालांकि ऑफकोर्स आउट हो गए थे बाद में, बट मारे बहुत थे रन इन्होंने स्टार्ट में। जदरान विकेट पे देखोगे तो ट्रेंट बोल्ट पे ही आउट है वनडे में, तो ट्रेंट बोल्ट दोनों ओपनर्स को परेशान करें। गुलबदीन नायब, भाई ये बंदा स्पिन पे बहुत बिखरता है, देख के चलना, ये स्पिन पे बहुत आउट होता है। ईश सोढ़ी ने तीन गेंद में एक बार आउट किया है, बोल्ट की पेस ने भी आउट किया है, वैसे नीशम ने भी एक बार वनडे में आउट किया, बट अगर आपने गुलबदीन नायब का करियर देखा है, पेस को बहुत मारते हैं, स्पिन पे बहुत आउट होते हैं गुलबदीन नायब। अजमतुल्लाह उमरजाई को भी एक गेंद लगी ट्रेंट बोल्ट की वनडे में, उसी पे आउट। तो ट्रेंट बोल्ट फुटबॉल खिला सकते हैं अफगानिस्तान को, यानी कि दो तीन रन पे दो तीन आउट कर सकते हैं। नाजिबुल्लाह जदरान ट्रेंट बोल्ट को आउट कर चुके हैं, इनफैक्ट ट्रेंट बोल्ट नाजिबुल्लाह जदरान को आउट कर चुके हैं, मुझे कहना चाहिए। मोहम्मद नबी टिम साउदी पे आउट, लॉकी फर्गसन पे आउट, वनडे में सेंटर नीशम पे आउट, करीम जनात बोल्ट पे आउट। अगर मैचअप को आप समझोगे तो ट्रेंट बोल्ट छाए हुए हैं, बाकी आपको कुछ खास नहीं देखना। प्रैक्टिस मैच भाई अगर वार्म अप देख रहे हो तो एक मैच यहाँ पे तो न्यूजीलैंड तो खेली ही नहीं है ना, और एक मैच में तो बल्लेबाजी ही नहीं है अफगानिस्तान की, तो यही मैच बचा बस, ठीक है। ये मैच में स्कोरिंग देखोगे, गुलबदीन नायब ने ओपनिंग पे आके 69 किया था, बाकी आप बॉलिंग में नंबर्स देख सकते हो किसने कितने ओवर डाले, क्योंकि बॉलिंग इनकी दो मैचेस में आई थी, एक मैच में उनकी बल्लेबाजी आ ही नहीं पाई बारिश की वजह से। तो ये नंबर्स आपने देख लिए हैं, हम फटाफट अपनी टीम करने चलते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में कुछ सॉलिड प्लेयर्स हैं, चाहे वो गुरबाज हो चाहे कॉनवे, दोनों विकेट कीपिंग भी करते हैं और धाकड़ बैटर्स भी हैं। दोनों विकेट कीपर्स को लेकर चलो, मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर गुरबाज जल्दी भी आउट हो जाए। देखो गुयाना स्टेडियम में जरूरी नहीं है बल्लेबाज सारे चले, बट ये दोनों क्योंकि विकेट कीपिंग भी देते हैं इसलिए मैं दोनों को लेके गया हूँ। देन हमारे पास फिन एलन है, अगर आ जाएंगे खेलने, हो सकता है ओपनिंग कर जाए कॉनवे के साथ, तो फिर बड़े इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी तक ना कॉनवे का न्यूज़ है एट्टी परसेंट फिट है, लाइकली टू प्ले। और जहां बात करें फिन एलन की और रचिन रविंद्रन की, टफ कॉम्पिटिशन है, कौन ओपनिंग कर जाए दोनों में, तो ये एक विकल्प रहेगा। मोहम्मद इशक तो अभी मुझे नहीं लगता खेलेंगे, और खेलेंगे भी तो मिडिल ऑर्डर के खिलाड़ी में उतना प्रेफरेंस नहीं दूंगा। बल्लेबाजी में डेरियल मिचल टू डाउन के प्लेयर हैं, इंपॉर्टेंट काम कर सकते हैं स्पिन के आगे। भाई मेरे को ना ये गुयाना जैसे स्टेडियम्स पे डेरियल मिचल की बॉलिंग का भी शक रहता है, कुछ नहीं पता आके ओवर डाल जाए, तो ये भी एक सेफर चॉइस है। वो न्यूजीलैंड की लाइनअप के अकॉर्डिंग जज करेंगे मिचल के ओवर्स के चांस लग रहे हैं कि नहीं, क्योंकि मैं फिर से बता रहा हूँ ऐसे ट्रैक्स पे ये जो मिचल जैसे बॉलर्स है ना जिनकी स्लोअर वंस काम आ जाती हैं, ये थोड़ी थोड़ी आके मीडियम पेस डालते हैं, ये गयाना जैसे स्टेडियम पे बड़ा तंग करते हैं बैटर्स को, क्योंकि बाउंस मिलता नहीं है, विकेट टू विकेट डालते रहते हैं, कैचेस चले जाएं, एलबीडब्ल्यू बोल्ड कर जाएं। वैसे कैचेस ज़्यादा चांसेस है, बट मिचल काम कर सकते हैं, वो ध्यान रखना। इब्राहिम जदरान ओपनिंग पे अभी तक मैंने ड्रॉप किया, मुझे प्लेयर बहुत पसंद है, बट मैं जो बॉलर्स देख रहा हूँ सामने उस चक्कर में मैं जदरान को फिलहाल नहीं रख रहा टीम में। विलियमसन को मैंने रखा है, जो कि प्रोबेबली आपको दिखेंगे मोस्ट लाइकली वन डाउन पे, ठीक है। रचिन रविंद्रन जो मेरे हिसाब से अभी ओपनिंग कर रहे हैं, अगर रविंद्रन नहीं खेलते तो मैं सीधा सीधा मिचेल या फिन एलन को रख लूंगा, ठीक है, क्योंकि रविंद्रा लेफ्ट आर्म स्पिन भी करते हैं, शायद गयाना में काम बन जाए, यहाँ पे स्पिन बॉलर्स चलते हैं। ग्लेन फिलिप्स को कैसे भूल सकते हैं, कुछ ऑफ ब्रेक कुछ बल्लेबाजी, लोअर ऑर्डर में आते हैं, कैचिंग पोजीशंस में छाते हैं, मेरे one of the favourite players हैं। आप लोग जो मेरे को पहले से फॉलो कर रहे हैं, मेरी इनसे बात भी हो चुकी है, आप जानते हैं, और मुझे बहुत पसंद है। Great attitude, great player. Gulbadin Naib one down आएंगे, न्यूजीलैंड के सामने मैं नहीं ले पा रहा हूँ, नाजिबुल्ला जदरान को भी नहीं ले पा रहा हूँ, बाकी मैं और किसी बल्लेबाज को नहीं रख रहा। अब यहाँ पे ऑलराउंडर्स जो कि automatically for somehow reason selected है, मैं आपको बता देता हूँ। सेंटर मुझे लेना ही है, लेफ्ट आर्म स्पिन करते हैं। ओमर जाए, कुछ मीडियम पेस कुछ बल्लेबाजी, सेफर है लेना, जरूरी नहीं है कि लेने हैं, ले सकते हो, ड्रॉप भी कर सकते हो। मोहम्मद नबी को तो रखना पड़ेगा, ऑफ ब्रेक एंड बल्लेबाज है, और न्यूजीलैंड में लेफ्ट हैंडर्स भी हैं डिसेंट, कॉनवे भी हैं, आपको पता ही है न्यूजीलैंड में लेफ्ट हैंडर्स हैं, जिस वजह से नबी को मैं सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ। रविंद्रा नगर खेलें, एक लेफ्ट हैंडर वो हो गए, सेंटनर तो है ही, अगर इवन यहाँ चैपमैन खेले वो भी लेफ्ट हैंडर है। दिस रीजन मेरे को लगता है कि नबी को मेरे को टीम में लेने को प्रॉम्प्ट कर रहा है, ठीक है। ब्रेसवेल अच्छे ऑफ ब्रेक भी डालते हैं, बढ़िया बल्लेबाजी भी, और शायद ग्लेन फिलिप्स अगर देखोगे इनसे कम यूटिलाइज हो बॉलिंग में, ब्रेसवेल ज्यादा बॉलिंग करते हैं। अगर ब्रेसवेल नहीं खेलते, ये गेम सिचुएशन आपको समझनी पड़ेगी, जो सिर्फ टीम देखने आते हैं उनको ये चीज समझ नहीं आएगी मेरे भाई, और जो सिर्फ टीम देखने आते हैं वो टीम ही देख के चले जाएंगे, उनको कोई फायदा नहीं होगा। ये अवेयरनेस होनी चाहिए। अगर ब्रेसवेल खेल गए तो ये ग्लेन फिलिप्स से ज्यादा ओवर डालने चाहिए, और अगर ब्रेसवेल नहीं खेले, ग्लेन फिलिप्स सीधा आपके ऑफ ब्रेक बॉलर बन जाते हैं और इंपॉर्टेंट भी बन जाते हैं, ये चीज देख के चलना, ठीक है। नीशम साहब हैं, कुछ मीडियम पेस कुछ बल्लेबाजी, करीम जन्नत कुछ मीडियम पेस कुछ बल्लेबाजी, लास्ट मैच ओवर नहीं मिला। नामग्याल या खरोटे आते हैं तो एक मेरे लिए मस्ट have बन जाएंगे, स्पिन बॉलर भी हैं और बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं। अगर बॉलिंग पे देखूं, Trent Boult, Rashid must have और मुजीब भी मस्ट हैव। ये जो तीन प्लेयर्स हैं, मुजीब, राशिद, बोल्ट, गयाना के स्टेडियम में मस्ट हैव हैं स्पिनर्स। तो ट्रेंट बोल्ट आपको पता है स्टार्टिंग में विकेट लेते हैं, अगर मैंने जदरान पर रिस्क लिया है तो मैं रखना चाहूंगा। अब यहाँ एक खुला चॉइस है फास्ट बॉलिंग में, हम फारूकी को रखें जो लेफ्ट आर्म फास्ट कर रहे हैं, पांच विकेट निकाले, नवीन उल हक को रखें जो डेथ बॉलिंग करते हैं, या न्यूजीलैंड के प्लेयर्स के साथ जाएं। अगर लॉकी फर्गसन खेलते हैं तो मैं न्यूजीलैंड के डेथ बॉलर लॉकी को फॉलो करूंगा, इनफैक्ट लूंगा अपनी टीम में। लेकिन मेरी एक चीज समझ के चलना मेरे भाई, टीम में चेंजेस हो सकते हैं। एक बार आपको बॉलिंग में मैं दिखा भी दूं और कोई ऑप्शन है तो मैट हेनरी यदि खेले स्विंग ऑप्शन है, नूर अहमद खेलने के चांस कम है, लेग स्पिनर आपको दिखेंगे या डेफिनेटली सोडी तो एक ऑप्शन बन सकते हैं क्योंकि स्पिन ग्राउंड है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस आप पास यहाँ पे जो दिखेंगे दोस्तों, राशिद हैं क्योंकि बैट भी करते हैं, लेग स्पिन भी करेंगे, मैंने तो उन्हीं को कैप्टन किया है, हालांकि बेस्ट फॉर्म में नहीं है बट क्योंकि एक सेफ ऑप्शन दिख रहे हैं एज ऑलराउंडर। और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस बहुत है, डिवॉन कॉनवे, केन विलियमसन, या आप और किसी ऑलराउंडर साथ जाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। मैं गयाना के स्टेडियम पे स्पिन बॉलर्स बहुत चलते हैं, in particular left arm spinners, तो उनको बैक किया हूं। लेफ्ट आर्म स्पिनर हमारे सेंटनर हो गए वाइस कैप्टन, रविंद्रन भी लेफ्ट आर्म स्पिन डालते हैं, कैप्टनसी मैंने राशिद को दे दी है। ये टीम में भाई 101% चेंज होने की उम्मीद है क्योंकि न्यूजीलैंड अपना पहला मैच खेल रही है, पता लगे फिन एलन खेल जाए, रविंद्रा कॉनवे में से कोई ना ही खेले।
और इसके अलावा न्यूजीलैंड का कितने बॉलर खेल रहे हैं, ठीक है, न्यूजीलैंड के कितने बॉलिंग डिपार्टमेंट में ऑप्शंस दिख रहे हैं, उस हिसाब से हमारी टीम रहेगी। फिलहाल मेरे कैप्टन राशिद है, vice captain C Santner, spin bowling allrounders पे गेम बनाई है गयाना स्टेडियम देखते हुए। मेरी बात फिर से ध्यान से समझना, टीम में चेंजेस हो जाएंगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करें, चैनल पे सब्सक्राइब जरूर करें। अगली वीडियो में मिलने आता हूं, तब तक के लिए ध्यान रखें और बढ़िया करते रहें।